हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका कंपटीशन क्लासेस में। आज का जो हमारे वीडियो का जो टॉपिक रहेगा वो रहेगा article 2 और article 3 में जो है हम डिफरेंस समझेंगे कि किस तरीके से इन दोनों में अंतर पाया जाता है, क्योंकि अक्सर ना एग्जाम्स में ऐसे क्वेश्चन आ जाते हैं जिससे हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि article 2 और article 3 में फ़र्क क्या है। तो आज हम इसमें डिटेल में चर्चा करेंगे और एक एक चीज़ समझ लेंगे कि article 2 में क्या चीज़ें हैं और article 3 में क्या चीज़ें हैं। और इसकी जो पीडीएफ है ना आपको मेरे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। और इससे पहले मैंने इंपॉर्टेंट आर्टिकल की एक वीडियो बनाई हुई है जिसका पार्ट 1 आ चुका है और भी पार्ट आएंगे, तो उसको आप देख लेना, जिससे कि आपको सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो है समझ में आ जाएं, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन समझते हैं। तो क्वेश्चन ये कह रहा है कि कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट्स। पहला स्टेटमेंट ये कहता है कि article 2 of the Indian constitution relates to admission और establishment of new states which are not the part of union of India. तो अगर हम इसको हिंदी में समझते हैं तो वो ये कहता है कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 2 है वो उन नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना से संबंधित है जो भारतीय संघ का हिस्सा नहीं है। ठीक, तो वहीं अगर स्टेटमेंट 2 समझें तो स्टेटमेंट 2 कहता है कि article 3 of the Indian constitution provides for the formation और changes in the existing states including union territories, यानी कि भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 3 है वो केंद्र शासित प्रदेशों के साथ साथ मौजूदा राज्यों के गठन या परिवर्तन का प्रावधान करता है। वहीं स्टेटमेंट 3 जो है वो ये कहता है कि a bill under article 3 of the Indian constitution shall be introduce only in the Lok Sabha, यानी कि जो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 3 के तहत जो एक विधेयक पारित होगा वो केवल लोकसभा में ही पेश किया जाएगा। तो अब इस क्वेश्चन को समझने से पहले हमको article 2 और article 3 अच्छे से पता होना चाहिए। तो अब अगर हम इसकी भाषा को समझते हैं article 2 की, तो article 2 कहता है कि एडमिशन और एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स, यानी कि नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। फिर अगर हम article 3 समझते हैं तो article 3 भी जो है ये कहता है कि formation of new states and alteration of areas, boundaries और names of the existing states, यानी कि नए राज्यों का नाम, वर्तमान राज्यों और पुराने राज्यों के क्षेत्रफल व सीमा परिवर्तन। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग बात यह आ गई कि यहाँ पे भी फॉर्मेशन ऑफ स्टेट दिया हुआ है और यहाँ पे भी जो है एस्टेब्लिशमेंट ऑफ न्यू स्टेट्स की बात करी गई है। तो अब इन दोनों में फ़र्क क्या है कि दोनों ही एक बात कह रहे हैं। तो इन दोनों में फ़र्क ये है कि अगर हम इसको डिटेल में समझें article 2 को, तो article 2 बेसिकली ये कहता है कि अनुच्छेद 2 जो है संसद को ये शक्ति देता है कि संसद विधि द्वारा ऐसे नियमों के द्वारा जिसको वो ठीक समझती है संघ में नए राज्यों का प्रवेश या उनकी स्थापना कर सकेगी। अब इसका क्या अर्थ हुआ कि article 2 जो है वो भारतीय संसद को दो प्रकार की शक्तियां प्रदान करता है, यानी कि पहली तो वो ये बात करता है कि भारत की संसद जो है भारतीय संघ में नए राज्यों को शामिल कर सकती है। अब ये नए राज्य कौन से हुए, तो ये नए राज्य बेसिकली वो होते हैं जो पहले से जो है राज्यों की कैटेगरी में आते हैं, यानी कि जो पहले से एग्जिस्टेंस रखते हैं। अब इसका अगर हम एग्जाम्पल समझें तो हम एग्जाम्पल सिक्किम के रूप में देख सकते हैं कि सिक्किम जो है भारत का हिस्सा बनता है।
तो थोड़ा अगर हम सिक्किम के इतिहास पर अगर हम चर्चा करें तो सिक्किम जो है भारत संघ में शामिल होने से पहले एक रियासत के रूप में था, जिसमें जो है चोग्याल वंश का शासन हुआ करता था। लेकिन क्या होता है, थर्टी फिफ्थ अमेंडमेंट जो एक्ट आता है 1974 में, उसके द्वारा जो है सिक्किम को जो है एक एसोसिएट स्टेट का दर्जा दे दिया जाता है। फिर इसके ठीक एक साल बाद जो है थर्टी सिक्स अमेंडमेंट आता है, यानी कि 1975 में, जिसके तहत जो है सिक्किम को फुल स्टेट का दर्जा मिल जाता है। तो इसका अर्थ ये होता है कि सिक्किम पहले रियासत के रूप में वो पहले था, लेकिन 1975 के बाद जो है वो भारत में शामिल कर लिया जाता है। तो इस तरीके से हम देखते हैं कि जो नए राज्यों को भारतीय संघ में शामिल करने की जो प्रक्रिया होती है वो article 2 के तहत हमको दी गई है। फिर वहीं अगर दूसरा जो स्टेटमेंट समझते हैं तो वो ये कहता है कि नए राज्यों को स्थापित करने का अधिकार भी जो है वो article 2 के तहत मिलता है। अब इसका क्या अर्थ होता है? अब इसका अर्थ ये होता है कि ये उन राज्यों के गठन की बात करता है जो पहले से ही एग्जिस्टेंस नहीं रखते हैं। तो यहाँ पे दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हो गई। पहला तो ये ये हो जाती है कि वो राज्य शामिल हो सकते हैं भारतीय संघ में जो पहले से एग्जिस्टेंस रखते हैं, और वहीं अगर दूसरी अगर हम बात करते हैं तो वो राज्य भारतीय संघ में शामिल हो सकते हैं article 2 के तहत जो है पहले से एग्जिस्टेंस नहीं रखते हैं। यानी कि बाहर से किसी नए राज्य को बना के अगर भारत शामिल कर लेती है तो वो article 2 के तहत ये प्रक्रिया पूरी की जाएगी। तो इसी प्रकार हम समझें तो विशेष रूप से अनुच्छेद 2 जो है नए राज्यों के प्रवेश या स्थापना से संबंधित है जो भारत संघ का हिस्सा नहीं है, यानी कि जो भारत संघ से जो बाहर के जो राज्य हैं उसको अगर शामिल करना होता है भारतीय संघ में तो वो जो है हम article 2 के तहत करते हैं। अब अगर हम article 3 की बात करते हैं तो वो भी कुछ नए राज्यों की स्थापना की बात करता है। तो वो क्या कहता है, तो वो बेसिकली ये कहता है कि जो राज्य भारतीय संघ में पहले से ही शामिल होते हैं उनके अंदर कोई चेंज करना होता है तो वो हम article 3 के तहत करते हैं। यानी कि अगर हम इसको समझें तो ये एक राज्य हो जाएगा और ये एक राज्य हो जाएगा, तो ए एक राज्य हो गया और बी एक राज्य हो जाता है। तो यानी कि अगर हम इसके ए के कुछ हिस्से को लें और बी के कुछ हिस्से को लेकर एक नया राज्य सी बना देते हैं, ये प्रक्रिया article 3 के तहत जो है हम कर सकते हैं। ठीक, फिर आगे हम समझते हैं तो आगे ये कह रहा है कि article 3 जो है वो भारतीय संसद को कुछ निर्देश देती है। अब वो निर्देश क्या होते हैं, तो निर्देश बेसिकली ये होते हैं तो वो किसी भी राज्य क्षेत्र के किसी भी हिस्से को अलग करके किसी एक अन्य राज्य में परिवर्तित कर सकती है। ठीक है, जैसे कि तेलंगाना का जो हम देखते हैं गठन होता है वो गठन आंध्र प्रदेश से अलग होकर किया जाता है। इसी तरीके से बिहार के कुछ हिस्से को अलग करके जो है वो झारखंड एक नए राज्य में बना दिया जाता है। तो यानी कि किसी भी एक राज्य के कुछ हिस्से को अलग करके नए राज्य में परिवर्तित करना जो है वो article 3 बताता है। फिर वही अगर हम देखें तो किसी भी राज्य की सीमा का विस्तार कर सकती है, सीमा को जो है घटा सकती है, उसके एरिया का जो है विभाजन कर सकती है। फिर उसके बाद किसी भी स्टेट का नाम परिवर्तित जो है वो भी एक article 3 कर सकती है। तो यहाँ पे हमको एक चीज़ समझ में आ रही है कि article 3 जो है वो भारतीय संघ में जो राज्य स्थापित पहले से ही है, जैसे कि उत्तर प्रदेश की अगर किसी सीमा का विभाजन करना हो या फिर उसकी सीमा में कुछ विस्तार करना हो तो वो article 3 के तहत हम करेंगे। वहीं अगर हम किसी नए राज्य को शामिल करते हैं, जैसे कि किसी और देश से कोई राज्य हमने शामिल करना है, तो वो हम article 2 के तहत करेंगे। फिर आगे समझे तो इसकी प्रक्रिया से संबंधित जो है कुछ बात बताई गई है। तो ये बताया गया है कि इस तरीके का कोई भी बिल आएगा, यानी कि किसी राज्य के किसी परिवर्तन से संबंधित कोई बिल अगर आता है तो वो जो है राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के बाद ही जो है पेश किया जा सकता है, ठीक। फिर दूसरी चीज़ यहाँ पे ये हो जाती है कि अगर ऐसा कोई बिल आता है किसी राज्य से संबंधित तो ये राष्ट्रपति की जिम्मेदारी हो जाती है कि राज्य विशेष की विधानमंडल के पास वो बिल भेजे, जिससे कि वो राज्य विधानमंडल जो है उस पर चर्चा कर सके और अपने सुझाव भेज सकती है। बट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये आता है कि इस तरीके का कोई भी सुझाव जो है वो राष्ट्रपति और पार्लियामेंट मानने के लिए बाध्य नहीं है। तो इसका एक चीज़ समझ में आती है कि राज्य की संप्रभुता यहाँ पे कोई मायने नहीं रखती, यहाँ पे संसद की शक्ति जो है वो चल रही है। फिर वहीं अगर संघ शासित प्रदेश में कुछ ऐसा परिवर्तन करना होता है तो इस तरीके की किसी भी अनुमति की जरूरत नहीं होती है, संसद अपने आप ही ये सब चीज़ कर सकती है। तो इससे हमें एक समझ में आता है कि जो भारत का जो संविधान है वो हमारी संसद को ऐसी शक्ति देता है जिसमें कि राज्य जो है अपने कोई भी अधिकार क्षेत्र का प्रयोग नहीं कर सकते। राज्यों में अगर कोई भी विस्तार करना हो, उनके बाउंड्री से रिलेटेड कोई भी परिवर्तन करना हो, तो वो शक्ति जो है पूर्णतः जो है संसद के पास में है, जिससे कि हम ये कह सकते हैं कि हमारी भारतीय संसद है वो भारत के राजनीतिक मानचित्र को अपनी इच्छा अनुसार बदल सकती है। इसी वजह से जो है वो हमारे भारतीय संविधान में ये कहा गया है कि भारत जो है वो विनाशकारी राज्यों का अविनाशी एक संघ माना जाता है। तो चलते हैं फिर से क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ पे जो हमारा सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, यानी कि ए एंड बी हमारा सही होगा, जो कि ये कह रहा है कि article 2 जो है वो नए राज्यों के गठन से संबंधित है, जो कि भारत के संघ का पार्ट नहीं है। और स्टेटमेंट बी जो है वो ये कह रहा है कि article 3 जो है वो उन राज्यों के गठन की बात करता है जो भारत के संघ में शामिल हैं, यानी कि यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी गलत हो जाएगा, क्योंकि जो है ये बिल जो है किसी भी हाउस में आ सकता है पार्लियामेंट के, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर हो जाएगा option number 2 A and B. तो यहाँ पे हमने article 2 और article 3 को अच्छे से समझ लिया है। article 2 बेसिकली जो राज्य भारत में शामिल नहीं है उनको शामिल करने के अधिकार देता है, और article 3 बेसिकली जो भारत के संघ में राज्य पहले से शामिल हैं उनके अंदर कुछ परिवर्तन करना होता है, उनके नाम में उनकी सीमा विस्तार करनी, उनकी सीमा को काटना होता है। तो इस तरीके के कुछ भी जो परिवर्तन होते हैं वो हम article 3 के तहत देखते हैं। तो अगर आपको video अच्छा लगा हो तो video को Like करें, शेयर जरूर करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। ये मेरा Telegram का लिंक है, इस पे आपको पीडीएफ अवेलेबल होगी, और ये इंस्टाग्राम का लिंक है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या कोई क्वेरी हो तो आप मैसेज भेज सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में। Thank you so much, bye.